नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajol narayan. बहुत स्वागत है आपका Jan Ki Baat में। मेरे साथ मौजूद हैं News World India के editor in chief harish aswal ji, और आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे मुद्दों पर, या मुद्दे कहें या मैं ये कहूँ कि इन्हें मुद्दे नहीं कहा जा सकता है, ये आज की परेशानी है, आज की, अ, जो तस्वीर है वो ऐसी ही है। बात करेंगे उन मैसेजेस की जो जब भी हम बात करते हैं आप लोगों की किसी भी मुद्दे पर, देश में जो बड़े मुद्दे होते हैं, देश में जो छोटे मुद्दे होते हैं, आपके मुद्दे होते हैं, हमारे मुद्दे होते हैं, उन पर हम बात करते हैं। और कुछ लोग कमेंट करके हमें सजेस्ट भी करते हैं कि आप हो, हो सके तो इस पर भी बात कीजिए, ये हमारी परेशानी है। तो आज ऐसे ही कुछ टॉपिक्स हमारे पास आए हैं, उसमें मुद्दा है कि क्या टीवी चैनल्स या सोशल मीडिया या अखबार सिर्फ चिताएं, शमशान, तड़पते लोग क्यों दिखा रहा है? क्या हमें यानी कि पत्रकारों को उनका फर्ज इतना नहीं है कि उन्हें ये दिखाना चाहिए, ये इन्फॉर्मेशन पास करनी चाहिए कि कहाँ ऑक्सीजन मिल रही है, कहाँ ऑक्सीजन सिलेंडर रिफिल हो रहे हैं और कहाँ से आप प्लाज्मा डोनर को ढूंढ सकते हैं, कोई ऐसा, अ, व्यक्ति हो जो आपकी, अ, मदद कर रहा हो, ऐसी तमाम चीज़ें जो लिखी गई हैं। और मैं चाहती हूँ कि हरीश जी बताएं कि वो क्या-क्या पॉइंट्स हैं और किस तरह की यहाँ मांग की जा रही है या जिक्र किया जा रहा है इन बातों का।
जी, आज एक मैसेज हमारे पास आया जो बड़ा ही मतलब लोगों का रोष भी समझ लीजिए। इसमें कहीं ना कहीं पे पत्रकारों से क्वेश्चन मार्क किया गया है कि क्यों आप धधकती हुई चिताएं, मरीजों भरे अस्पताल, परेशान परिजन, सजी हुई अर्थी, दर दर भटकते परिजन, भूख से तड़पते राहगीर, आखिर ये सब दिखाकर क्या जताना चाहते हैं हमारे news चैनल। तो मैं इसी पे थोड़ा सा आऊँगा कि लोगों ने अपना थोड़ा सा दिखाया है कि आप क्या दिखाना चाहते हैं। हम लोग जो दिखाते हैं ना, या हमारे जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं या नेशनल चैनल्स हैं, वो सब ये दिखाते हैं ना, तो हम कहीं ना कहीं सरकार के कान, नाक, आंख बनते हैं। और जब हम ये सब दिखाते हैं तभी सरकारों में ना टीम 9, टीम 11 बनती है। और आप लोगों की जो परेशानियां ना वो हम वहाँ तक पहुँचाते हैं, तब जाके कहीं सरकार के पास सूचना पहुँचती है कि कौन कितना परेशान है। अगर हम ये भी ना दिखाएं ना तो शायद सरकार तक ये बात पहुंचने में बहुत लेट हो जाएंगे। तो हम एक ऐसा माध्यम होते हैं कि हम आपके हर परिस्थिति को आगे जाकर दिखाते हैं। तो इसमें ये आप, अब, अब इसमें एक आया कि हम टीआरपी, देखिए टीआरपी के लिए ही काम नहीं होता, काम आपकी परेशानियों को लेके है, आपकी बातों को लेके आगे पहुंचाना है। कौन लोग ऐसे टीआरपी के लिए काम करते हैं, कौन नेगेटिव करते हैं, कौन क्या करता है। अब ऐसा चैनल ना देखिए, आप बहुत अच्छे अच्छे चैनल्स हैं जो आपकी बात कर रहे हैं, जन की बात कर रहे हैं, आप लोगों के परेशानी, हमारे पास भी ये मैसेज आया, इस तरह के कई मैसेजेस आते हैं कि आप ये दिखाइए वो दिखाइए। हम लोग भी कोशिश करते हैं कि आपको हर सुविधा उपलब्ध हो, आपको ऑक्सीजन की प्रॉब्लम ना हो, बेड्स आपको टाइमली मिलें, आपके बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मतलब मैं गिनाने लगूंगा तो शायद समय ही बीत जाएगा। तो हम सारी बातों को लेके आगे आते हैं। न्यूज़ चैनल, पत्रकार, पत्रकार भी एक इंसान है जो उतनी मुसीबतों के बीच में जाता है और आप तक वो खबर पहुंचाता है। तो आप लोगों की नाराज़गी ज़रूर है, पर उससे भी उतना ही अच्छा व्यवहार करें, उससे, उससे भी इतनी अच्छी अपेक्षाएं रखें जितने आप अपने पुत्र से रखते हैं कि वो सुरक्षित आए, सुरक्षित आए, है ना। वो भी किसी का बच्चा है, किसी का पति है, किसी का ये सब उसका भी परिवार है, तो उसके प्रति भी आप उतना ही अपने प्यार प्रेम रखें उसके लिए। तो आप तक खबर पहुंचाता है, तो सोचिए कि वो आपसे तो कुछ भी नहीं मांग पा-, माँगता। कई लोग तो फ्री में काम करते हैं, आप लोग खबर पहुंचाते हैं, आपने जाके आपको ऐसी ऐसी खबरें देते हैं कि आप सोच भी नहीं पाते कि यार ये कहाँ से रिकॉर्ड हुआ होगा। तो सोचिए कि वो कितने, कितनी विषम परिस्थितियों में वो काम करता है। तो आपकी बात रखते हैं। सरकारों में ये चर्चाएं तभी होती हैं जब एक पत्रकार उस बात को पहुंचाता है।
और ये सच्चाई दिखाना ज़रूरी भी है, तभी आप एक अपने लिए बेहतर सरकार चुन सकते हैं। आपको पता लग सकता है कि कौन सी सरकार आपके लिए काम कर रही है या आपके जो आपके साथ हो रहा है उसको देख रही है। अगर हम ना दिखाएं या हम ना बताएं तो केजरीवाल जी ने जो कल राशन मुफ्त किया है शायद वो भी ना हो, जो ऑक्सीजन की बात लगातार हो रही है शायद वो भी ना होती।
बिल्कुल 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 ना हो। और ये सब चीज़ें, ऑक्सीजन हो गया, आपको राशन हो गया, आपको रहने की व्यवस्था हो गई, बहुत सारी व्यवस्थाएं ऐसी हैं जो मतलब सरकार को पहुंचानी पड़ती हैं। वो किस ढंग से पहुंचाते हैं, हर किसी का एक तरीका है पहुंचाने का, बात करने का एक तरीका है। हम लोग हाथ जोड़ के पहुंचा रहे हैं, कुछ लोग हल्ला मचा के पहुंचाते हैं, पर पहुंचती तो सरकार तक है। और सबका मकसद एक है कि सरकार पर आपकी बात पहुंचे, आप तक वो सुविधाएं सारी पहुंचे जो सुविधाएं आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो कि सरकार हमारे साथ ऐसे करे, है ना।
और बिल्कुल इसका मकसद आप लोगों को डराना नहीं है। देखिए, हमने देखा है कि बड़े चैनल्स कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी तस्वीरें आपको दिखाती हैं जो आपको भावुक कर सकती हैं, आपको डरा भी सकती हैं, लेकिन उसको अगर आप पॉजिटिव या कि या फिर सकारात्मक वे में देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा, आपको अच्छा ये लगेगा, आपको समझ में आएगा कि स्थिति कितनी ज़्यादा बदतर है। आप अपनों से बात करेंगे फ़ोन पर और बोलेंगे कि आप बाहर मत निकलिए, बहुत ज़्यादा स्थिति ख़राब है, आप घर पर रहिए, आप, आप, आप खुद बाहर नहीं जाएंगे, अपनों को बाहर नहीं जाने देंगे, तो उससे बहुत चीज़ें आप समझ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये चीज़ आपको डराने के लिए है।
बिल्कुल बिल्कुल, संक्रमण की चेन तोड़, संक्रमण की जो चेन है उसको तोड़ने का यही तरीका है कि हम आपको कितने जल्दी जागरूक कराएं, आप लोगों को आप स्थिति से अवगत कराएं। नहीं तो आपको कैसे पता लगेगा कि आपके बगल वाले शहर में क्या हो रहा है या बगल में क्या हो रहा है, आप कैसे उसको जज करेंगे।
जैसे हरीश जी, अभी हाल ही में हुआ है कि गाजियाबाद के इंदिरापुरम में आम्रपाली जो विलेज है वहाँ पर 200 जो परिवार हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं।
जी। बहुत बहुत बड़ी बहुत बड़ी संख्या एक साथ मिली है, 200 लोग एक साथ, 200 परिवार, मैं तो बोल रहा हूँ 200 लोग, 200 नंबर नहीं है, वो 200 परिवार है। 200 परिवार में आप सोचिए कि अगर एक परिवार में चार, चार भी अगर हम मान के चलें तो समझिए 800 की संख्या है वो, है ना। तो अभी उनका, उनका, उनके, उनकी जांच होनी बाकी है। तो 800 अगर एक सोसाइटी में मिल रहे हैं तो सोचिए क्या नंबर हो रहा, होने वाला है।
और अगर ऐसी चीज़ें हम ना दिखाएंगे तो फिर हो सकता है कि संक्रमण तेज़ी से फैले, क्योंकि कुछ लोग ना, देखिए वैसे ये कानूनन अपराध है कि अगर आप कोविड पॉजिटिव हैं या आपको संक्रमण लग रहे हैं, आप छुपाते हैं उस चीज़ को, तो लेकिन कुछ लोग अब भी ऐसा करते हैं, कुछ लोग होम आइसोलेट हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोग बाहर घूमते हैं।
तो ये, ये उसी के लिए हम, हम लोग जागरूकता अभियान जो हमारा है हमारे माध्यम से ही वो इसीलिए है, इसीलिए हम लोगों को बताते हैं, जिसको लोग डर का नाम दे रहे हैं, डरो बिल्कुल, कोरोना से डरना है, दूरी बनानी है, हाथ धोना है, इन चीज़ों से डरो ना।
हाँ बिल्कुल।
ये आप न्यूज़ से डर रहे हो, न्यूज़ तो आपको जागरूक करा रही है कि आपको कैसे आगे उन लोगों, आप कैसे पहुंच पाओगे वहां तक, कि वहां की स्थिति क्या है। अब मैं नोएडा में बैठा हूं, मुझे ग्रेटर नोएडा की स्थिति का कैसे पता लगेगा, मुझे दिल्ली की स्थिति का कैसे पता लगेगा? एक पत्रकार ही बताता है ना, वो पत्रकार जब वो न्यूज़ दे रहा है तब जाके आप तक न्यूज़ पहुँच रही है, स्थिति का पता तभी लगेगा। अब, अब आप सोच रहे हो कि पत्रकार आपको बेड काउंट करके बताएगा या ऑक्सीजन की व्यवस्था कहाँ पर है, ये सब बताए, ये सब आपने हमें बताना है, हम उस चीज़ को आगे बताएंगे, एक दूसरे की चेन बनेंगे तो तब जाके ये न्यूज़ कहीं ना कहीं सर्कुलेट होगी, कहाँ व्यवस्थाएं हैं, सब चीज़ें आगे आएंगी। तो आप सबको भी हमारा साथ देना है। देखो किसी को दोष देना बहुत आसान है, हम आपको दें, आप हमें दें, हम एक दूसरे को दोष दें। हाथ बढ़ाने का टाइम है, हाथ बटाएं इस टाइम, एक दूसरे का हाथ पकड़ के बताएं, चेन को बढ़ाएं, मैसेजेस करो। आप हमारे, हमारे चैनल पे जाके हमारे को एक मैसेज कर दो कि यहाँ पर ये व्यवस्था है, प्लीज़ इसे सर्कुलेट कर दीजिए, हम करेंगे। हम क्या सभी चैनल करेंगे, सबका यही काम है इस टाइम पे।
और बिल्कुल News World India ऐसा कर भी रहा है, तभी तो जो लोग, जिन लोगों तक हम मदद पहुंचा रहे हैं, क्योंकि हम अलग से भी मदद पहुंचा रहे हैं, वो लोग हमें धन्यवाद कर रहे हैं क्योंकि हमने समय पर, चाहे वो इंजेक्शन की व्यवस्था हो, चाहे वो बेड की व्यवस्था हो या ऑक्सीजन की व्यवस्था हो, कई बार हम पर्सनली भी करते हैं, कई बार हम चैनल के माध्यम से भी करते हैं, कई बार ऐसा भी हो रहा है कि सोशल मीडिया पर कई लोग ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं, अगर आप जाएंगे, देखिए सिर्फ मनोरंजन के लिए सोशल मीडिया मत देखिए, चाहे वो Instagram हो, चाहे वो Facebook हो, चाहे वो Twitter हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो, यहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मिलती हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि दिल्ली में किस जगह ऑक्सीजन रिफिल हो रहा है, सिलेंडर जो है, किस जगह प्लाज्मा डोनर है, किस जगह बेड खाली है, किस जगह आप जाकर आपको डोनर मिल जाएगा, या फिर किस जगह आपको स्थिति मतलब जो कंटेनमेंट जोन है वो पता चल जाएगा।
जी जी
बहुत सारे लोग हैं जो ऐसी इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी, अभी हम लोगों ने कल एक आगरा में एक, एक की हेल्प की है, तो उसमें भी हमें आगरा से वो उस लोगों को पता ही नहीं है कि कहाँ जाना है, वो इंजेक्शन वो चले जाते हैं केमिस्ट के पास ढूंढने, केमिस्ट बोलता है कि साहब मेरे पास नहीं है, स्टॉक नहीं है, ये सब कहानियाँ होने लगती हैं। जब वो हम तक पहुँचा, हमने उसको एक प्रॉपर चैनल से डीएम को फॉलो किया, डीएम के थ्रू उसके बाद इंजेक्शन पहुंचे। आज वो थैंक यू वेरी मच का उनका बड़ा अच्छा सा एक मैसेज हमारे Twitter पर आया है, तो हमें अच्छा लगा। इस तरह से हम एक दूसरे को मदद कर सकते हैं। ऐसे ये हमारा काम है, हम उसको उसको थैंक यू के लिए नहीं काम किया हमने, हमारा ये एक्चुअल में काम है कि हम किसी की मदद कर पाएँ, समय पे मदद कर पाएँ। तो आप लोग हमारा माध्यम बने, हम आपका माध्यम बनेंगे सरकार तक बात पहुंचाने का, क्योंकि भाई ठीक है आप लोग हम तक किसी तरह से मैसेजेस करेंगे, आपके मैसेजेस हो सकता है गवर्नमेंट में बैठा हुआ कोई ना सुन रहा हो, बट Twitter, यूट्यूब, ये सब चीज़ें चैनल्स की देखी जाती हैं, तो आप हमें भेजें, हम आगे भेजेंगे, एक्शन होगा। दो दिन में हमने जो काम किया, दो पॉइंट्स उठाए, उन पे एक्शन हुआ, रिजल्ट्स आए। हमने पत्रकारों की बात रखी, फ्रंटलाइन वर्कर्स में उनकी गिनती होने लगी। हमने केजरीवाल साहब से बात करी कि भैया लोग बड़े परेशान हैं, तो उन्होंने राशन की बात कर दी, दिहाड़ी मजदूर को उन्होंने पाँच पाँच हज़ार रुपये दे दिए। तो कहीं ना कहीं उन तक बात पहुंचाने का हम जरिया हैं, हम पहुंचा रहे हैं। और इस चीज़ के लिए हम आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, क्योंकि आप ही लोगों से ये हमारे पास समस्याएं आई थी, हमने आगे बढ़े और हमने आगे बढ़ के इसको काम को किया। अब इसी तरह से एक चर्चा मैं थोड़ी सी बताऊं, एक आजकल बड़ा एक एक वह है कि ई पास, ट्रांजिट पास है, ये सब हो रहा है, कर्फ्यू पासेस।
कर्फ्यू पासेस, ऐसे बहुत सारी चीज़ें।
मैं सभी से, पुलिस वालों से भी पूछना चाहूँगा इस चैनल के माध्यम से कि भाई साहब आप ई पास, ट्रांजिट पास ये सब ऑनलाइन है। एक दिहाड़ी मजदूर वाला आदमी जो है उसके पास एक बारह सौ रुपये का मोबाइल है, शायद उसमें इंटरनेट भी नहीं चलता, या चलता भी होगा तो उसे चलाना नहीं आता। अब उसको वो बेचारा दिहाड़ी मजदूरी करता है, वो कहाँ से इंटरनेट चलाएगा, कैसे करेगा। तो एक बुजुर्ग के हमारे पास एक स्टोरी आई है कहीं से, तो भाई साहब वो दिल्ली में काम करते हैं और उनके जो पुत्र हैं वो यूपी में थे कहीं, उनका परिवार यूपी में, तो वो वहाँ से जा रहे थे, पुलिस वालों ने उनको रोक लिया। रोक के उनसे पूछते हैं कि क्या आपके पास ट्रांजिट पास है? तो उसने कहा साहब मेरे पास ट्रांजिट पास नहीं है, बट मेरे को अपने घर जाना है, मेरे पुत्र। तो उन्होंने पुत्र बोला ही था कि आगे की स्टोरी पुलिस वालों ने डंडे के बल पे खुद ही रच दी। अब तुम बोलोगे वो भूखा है, घर में खाने को नहीं है, ये है, और उसको दो डंडे लगा दिए। जब वो डंडे लगने के बाद उसने आगे की स्टोरी बताई कि नहीं मेरे को ना वहाँ खाने की ज़रूरत है ना कुछ की, मेरे पुत्र की कोरोना की वजह से डेथ हो चुकी है, अब मुझे उसको क्रिमिनेशन के लिए वहाँ पहुँचना है। अब सोचिए जिसने वो डंडे लगाए उसके, उसको क्या, उसका ज़मीर क्या जागा होगा, क्या उसको उस टाइम पे क्या बीती होगी कि मैंने कैसे। तो आप, मैं, मेरा सारांश ये है सारी बात का कि आप ई पास जो है ना, आप उनके पास जाइए, ई पास आप हो उसके, आप उसे रास्ता बताइए, नहीं हो, नहीं है उसके पास तो उसे डाउनलोड करके उसका ई पास बना दीजिए। आप कुछ मतलब हो सकता है ये तरीका बहुत फास्ट हो, मैंने जो बहुत तरीका बताया, आप उनको मदद करिए, उनको किसी तरह से बताइए कि कैसे आप जा सकते हो, क्या आप हर बात डंडा उठा के लोगों को पीटना मत शुरू कीजिए। डंडे से लोगों का इलाज नहीं, लोग वैसे ही बहुत परेशान हैं, तो आप उन लोगों को थोड़ा मदद कीजिए, उनको तरीके से पहुंचने के लिए थोड़ा उनको इस तरह से आप प्यार से बोल दोगे ना, प्यार के बोल जो है ना वो बड़े काम आने वाले हैं।
है ना। डंडे की बहाना जो है ना, डंडा डंडा आपका हर जगह काम नहीं करने वाला। हर बात में आप डंडा मत उठाइए, वो भी आपका ही परिवार है, इस देश में सब आपके, आप ही के परिजन हैं और आप ही का परिवार है, तो डंडा मत उठाइए। कहीं आज आज आप डंडा यहाँ उठाते हो तो आपका परिवार का सदस्य कोई दूसरे स्टेट में, उस पर कोई डंडा उठाएगा, आप पे कैसा लगेगा? तो आप थोड़ा सा पुलिस वालों से मेरी हाथ जोड़ के विनती, प्लीज़ आप लोगों की मदद करें, ना कि आप उन लोगों को इस तरह की भाषा का प्रयोग करते हुए उन लोगों को और परेशान करें, और लोग वैसे ही बहुत परेशान हैं। तो प्लीज़ आप ई पास जो है उनको मदद करें बनाने में, नहीं तो उनको कम से कम अपने पास बुला के उस पास के बारे में समझाइए।
और ये विडंबना है कि देश में कई बार ऐसा होता है कि लोग जो हैं वो बातों से नहीं मानते तो पुलिस को सख्ताई दिखानी पड़ती है। देखिए, आप सख्ताई दिखाइए, लेकिन डंडा चलाना, तमंचा चला देना, डराना, धमकाना, ये कहाँ तक सही है? हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि सभी पुलिसकर्मी ऐसा कर रहे हैं। हरीश जी, हमने इस कोविड पीरियड में देखा है कि पुलिसकर्मी बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अच्छे से आगे बढ़कर मदद भी कर रहे हैं, अपना फ़र्ज़ भी निभा रहे हैं। लेकिन इस तरह की जब स्टोरी आती है तो वाकई आंखें नम हो जाती है, दुख होता है कि एक बुज़ुर्ग जो अपने बेटे का अंतिम संस्कार करने जा रहा था, आपने उसको बिना जाने बिना पूछे उस पर डंडे की बरसात करती है, वाकई बेहद गलत है। इसके अलावा एक और चीज़ हम अपने चैनल के माध्यम से कहना चाहेंगे कि हम लोग मदद कर रहे हैं पर्सनली भी और चैनल के माध्यम से भी, इसके अलावा और लोग भी मदद कर रहे हैं। आप करके देखिए, बहुत अच्छा लगता है, सुकून मिलता है अगर एक भी मदद। मैं ये नहीं कह रही कि आप सिलेंडर पहुंचवाइए किसी घर में ऑक्सीजन का या उन्हें बेड दिलाइए, अरे आप एक मैसेज ही फॉरवर्ड करिए कि आप सेफ रहिए, हाथों को धोइए, सैनिटाइज करिए, मास्क लगाइए, यही बहुत बड़ी बात है। यही अगर लोग समझे तो।
यही जागरूकता आपको सबके बीच में लानी है। सब लोग आजकल वो टाइम चले गए, पहले बोलते ना जादू की झप्पी दे दो तो सब दिक्कतें, आज की जादू की झप्पी नहीं देना भैया, बिल्कुल दूर रहना है, जादू की झप्पी से दूर रहना है। बोलते दो गज की दूरी, जादू की झप्पी से दूरी, दूर से जादू की झप्पी मन से दो और उसको समझाओ कैसे काम करना है, कैसे रहना है, हालचाल पूछो एक दूसरे के, बिल्कुल बहुत अच्छे से पूछो। और इस तरह की आप व्यवस्थाओं में थोड़ा साथ दें और पत्रकार बंधुओं को आप अपना सपोर्ट दें, आप अपनी बात पहुंचाएं। आपके आसपास आजकल पत्रकारों की संख्या बहुत है, कोई फ्रीलांसर हैं, कोई चैनल्स के हैं, कोई कुछ हैं, और नहीं तो आजकल Twitter है, सब कुछ है। आप किसी पे भी ट्वीट करके बता सकते हो, चैनल्स को बता सकते हो कि हमारी ये ये समस्याएं हैं, हमारे को इंजेक्शन को लेके ये प्रॉब्लम हो रही है, बेड को लेके ये प्रॉब्लम, हम लोग हेल्प करने के लिए तैयार हैं। हम लोग सभी लोगों से कनेक्टेड रहते हैं, तो हम लोग आपके लिए दस जगह फ़ोन करेंगे कहाँ पर क्या है, आपको वापस कॉल बैक करेंगे। बट आप प्लीज़ थोड़ा सबकी, सभी के साथ आप सबसे गुजारिश कि सभी के साथ आप वैसे ही व्यवहार करें जैसे आपसे अपेक्षा की जाती है। तो आज हमारा थोड़ा सा मुद्दा इस तरह का था कि हम लोगों को जागरूक करें कि हम एक दूसरे की मदद कैसे कर सकते हैं। कल फिर नए एक नए मुद्दे के साथ, नई बात के साथ, आपके सुझावों के साथ हम आगे बढ़ेंगे। Jan Ki Baat में आपके सुझाव रखे जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।